तो आज का जो video रहेगा इसके अंदर मैं आपको दो तीन चार ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो पॉइंट कई बार क्या करते हैं बिगिनर्स उनको स्किप कर देते हैं, यानी कि उन पर ध्यान नहीं देते, जिसके कारण होता क्या है सूट की फिटिंग खराब हो जाती है। तो बहुत बारीकी से एक एक पॉइंट को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। यदि आपने video पूरा देख लिया ना तो आप भी एकदम परफेक्ट फिटिंग का सूट बनाना सीख जाएंगे। मोस्टली गलती क्या होती है, जब कभी हम सूट बनाते हैं तो आर्म में झोल आ जाता है, या जो हमारा गला होता है ना पीछे की तरफ गिरता है, शोल्डर से उतरता है, या फिर सूट एक तरफ भागता है, सूट में झोल आ जाता है। तो ये तीन चार पाँच पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, बस video पूरा देखना। अगर video सच में पूरा देख लोगे ना तो आप video को लाइक करे बिना नहीं जा पाओगे। अगर video पसंद आता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। तो दोस्तों देखिए, kurti की कटिंग तो मैंने ऑलरेडी की हुई है। ये मेरे पास में बाजू है और ये इसका फ्रंट है और ये है बैक, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं गले की, कि गले को सही तरीके से कैसे बनाया जाता है। मोस्टली बिगिनर्स क्या करते हैं, गला बनाते समय गलती करते हैं। गलती क्या करते हैं, आप पॉइंट को ध्यान से समझें। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसमें क्रीज बना रखी है, ये इसका सेंटर है, ठीक है। इसको मैं इस तरीके से सीधा कर देता हूँ, ये देखें, और इसके सेंटर में मैं निशान भी लगा देता हूँ ताकि आपको इजीली समझ में आ सके। ये देखें इस तरीके से, ठीक है। अब सबसे पहले जो गला बनाना है ना, आपको करना क्या है, गले को सबसे पहले कपड़े पे जमाना है जो मैंने ऑलरेडी जमा के रखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद में kurti पे जमाना है। kurti पे जमाने के लिए आपको एक दो बातों को ध्यान रखना है। इसको देखें, मैंने सेंटर में निशान लगा दिया ना, आप यहाँ पर, यहाँ पर भी आप सेंटर में इस तरीके से देखें एक कट को लगा लेवें इस तरीके से, ठीक है। अब ये वाला जो निशान है ना, आपको इस कट से मिलाना है इस तरीके से। ये देखें, अगर आप इस वाले कट को इस निशान से मिला दोगे तो ये वाला सेंटर आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। और इधर से और इधर से मैं आपको नाप के दिखाता हूँ, बिल्कुल बराबर आएगा। यदि हल्का फुल्का कुछ फ़र्क हो तो आप हल्का से इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखें, यहाँ से फिक्स तीन इंच है और सेम ये यहाँ से तीन इंच है, ठीक है। तो यानी कि बिल्कुल बराबर है। बिगिनर्स क्या करते हैं, ये निशान नहीं लगाते हैं, गले को सिंपल इस तरीके से रखते हैं और बना देते हैं। सपोज मान लो मैं गले को यहाँ बना दूँ तो देखिए गला कितना आउट हो जाएगा ना, सेंटर मिला यहाँ से इसका, और यहाँ से देखिए चला गया साढ़े तीन इंच, और यहाँ से रह गया मात्र पौने तीन इंच, यानी कि पौन इंच का फ़र्क आ गया। तो आपको हमेशा जब कभी गला बनाना है, गले को इस तरीके से जमाने में और सीधा निशान लगावें और इसको इस तरीके से रखें, ये देखें, ठीक है। उसके बाद में आपको सिंपल तरीके से गला बनाना है, जैसा गला बनाते हैं सेम तरीके से आपको आगे का गला बनाना है और पीछे का भी बना लेना है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि गला क्यों गिरता है, पीछे की तरफ क्यों जाता है। तो दोस्तों देखिए, बैक के अंदर तो हमने इस तरीके से और एक पट्टी लगाकर गला बना लिया है, और जो फ्रंट वाला गला है ये मैंने इस तरीके से बुकरम का बनाया जो मैंने आपको पहले दिखा दिया था, ठीक है। अब बात करते हैं कि शोल्डर को सही तरीके से कैसे जोड़ते हैं, ठीक है। आपको बैक वाला पार्ट इस तरीके से रखना है और फ्रंट वाला रखना है इस तरीके से। ये इसमें इस साइड जुड़ेगा और ये जुड़ेगा इस साइड, ठीक है। आप ध्यान से समझे कि कई बार प्रॉब्लम होती है ना, गला पीछे की तरफ जाता है और मतलब साइडों से ऐसे गिरता है, वो क्यों गिरता है, उसका क्या रीजन होता है, ठीक है। मोस्टली बिगिनर क्या करते हैं, इसको इस तरीके से रखा और इसको देखें इस तरीके से रखना है। वो लोग क्या करते हैं, इस तरीके से बिल्कुल सीधी सिलाई लगा देते हैं, ठीक है, लेकिन आपको सीधी सिलाई नहीं लगानी। यदि आप सीधी सिलाई लगाओगे तो सेम प्रॉब्लम रहेगी, शोल्डर गिरेगा। आपको क्या करना है, यहाँ तक तो सीधी सिलाई लगानी है, उसके बाद में इस सिलाई को इस तरीके से डाउन में लेके जाना है, इस तरीके से। ये देखें अब ये सिलाई कैसे लगेगी मैं आपको मशीन पे दिखाता हूँ। तो देखिए इस तरफ तो मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब आप इस तरफ समझे कि आपको सिलाई को लगाना किस तरीके से। इसको बिल्कुल ऐसा बराबर रखा, ठीक है। यहाँ से आपको हाफ या पौन इंच का मार्जिन रखना है और यहाँ तक ही आपको सीधी सिलाई लेके आनी है। उसके बाद में इसको हल्का सा इस तरीके से तिरछे लगाना है सिलाई को। ये देखें इस तरीके से इसको वापस ऐसे फोल्ड करें। ये सिलाई जब मैं कंप्लीट कर लूँगा ना उसके बाद में आपको दिखाऊंगा तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि मैंने तिरछी किस तरीके से लगाई है। तो देखिए इस तरीके से मैंने दोनों में सिलाई लगा दी है। अब इनको मैं सीधा करके आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए इसको मैंने इस तरीके से किया और इसको मैंने इस तरीके से किया। इनको एक बार इस तरीके से मैं अच्छे से बिछा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आप एक पॉइंट को समझे, ये जो मैंने तिरछी सिलाई लगाई थी ना, इससे हो क्या रहा है, गला इस तरीके से अंदर की ओर इस तरीके से झुका हुआ है, ठीक है। अब जब ये झुका हुआ रहेगा तो होगा क्या, इस तरीके से फैलेगा नहीं। अगर मैं बिल्कुल सीधी सिलाई लगाता ना तो मोस्टली क्या होता है, जब हल्का सा ऊपर नीचे होते हैं तो इस तरीके से शोल्डर्स उतर जाता है, जिसे हम बोलते हैं गला गिरता है। तो आपको हमेशा क्या करना है, यहाँ तक तो बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है और उसके बाद हल्का सा यानी कि हाफ से भी हाफ इंच आपको इस तरीके से डाउन में लेके जाना है। जब ये इस तरीके से झुका हुआ रहेगा ना तो शोल्डर के साथ में फिर चिपका हुआ रहेगा और इस तरीके से नहीं फैलेगा और आपका गला एकदम प्रॉपर बन के कंप्लीट हो जाएगा। तो गला मैंने आपको बनाना बताया और ये शोल्डर की सही तरीके से सिलाई मैंने आपको लगाना बताई। अब मैं इसके अंदर फिटिंग के निशान लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि मैंने निशान किस तरीके से लगाए हैं। तो दोस्तों देखिए फिटिंग के निशान मैंने इसके अंदर लगा लिए। ये वही वाला कुर्ता है जो लास्ट video मैंने इसकी कटिंग की थी, तो उसका जो भी मेजरमेंट है उसके अंदर मैंने तीन इंच प्लस किया है और उसके अकॉर्डिंग मैंने फिटिंग के निशान लगा लिए। बाकी मैंने काफ़ी सारे video में आपको बता रखा है कि फिटिंग के निशान कैसे लगाते हैं। इसमें समझने वाली जो बात है ना उसको आप ध्यान से समझें। देखिए ये तो इसका हो गया लोअर ब्रेस्ट यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर हो गया इसका अपर ब्रेस्ट, ये हो गया कमर और ये हो गया हिप का निशान, ठीक है। सेम इस तरफ है लोअर ब्रेस्ट, अपर ब्रेस्ट, कमर और हिप, ठीक है। आपको समझने वाली बात क्या है, मेरे पास क्या कई बार कमेंट आते हैं, इसलिए मैं सारी एक एक पॉइंट आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मोस्टली बिगिनर्स क्या करते हैं, यहाँ से सिलाई को स्टार्ट करेंगे इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पर लेके जाते हैं और इसको इस तरीके से घुमा देते हैं। आपको इस तरीके से नहीं घुमाना, और आप कितना भी नाप ले लें अपर ब्रेस्ट और लोअर ब्रेस्ट का, झोल उसके अंदर फिर भी आएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर हल्का सा राउंड में इसको इस तरीके से घुमाना, ये देखें इस तरीके से, इस तरीके से फिर आपको सिलाई लगानी है। यानी कि यहाँ पे आपको चोंच को नहीं बनाना, सिर्फ इसको इस तरीके से माइनर से घुमाना है, फिर सिलाई लगानी है। मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये देखें, सब पहला तो इसके अंदर हो क्या रहा है, ऐसे सिलाई आ रही है, फिर ऐसे चोंच बन रही है। आपको चोंच नहीं बनानी, इसको इस तरीके से घुमाना है हल्का सा है, ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। मतलब मेरा बताने का पॉइंट यही था कि आपको चोंच नहीं बनानी, यहाँ पर इसको हल्का सा इस तरीके से राउंड में घुमाना है। यदि आप इस तरीके से फिटिंग की सिलाई लगाओगे तो आर्म में झोल कभी भी नहीं आएगा। अब इसके अंदर मैं फिटिंग की सिलाई लगा लेता हूँ, आपको सिलाई में लगाकर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए फिटिंग की सिलाई मैंने इसके अंदर लगा ली है, लेकिन मैं इसके अंदर एक पॉइंट आपको बताना भूल गया था, मैं अभी आपको बता देता हूँ, ठीक है। आपको सिलाई लगाने से पहले क्या करना है, एक बार इसको चेक कर लेना है कि कहीं इसके अंदर झोल तो नहीं है। मोस्टली क्या होता है, कई बार ना ऐसा कपड़ा आया था फिसलने वाला कपड़ा, तो उसमें क्या होता है इस तरीके से देखिए झोल आ जाता है। जैसे मैं इसके अंदर आपको हल्का सा झोल डाल के दिखा देता हूँ, इस तरीके से। ये देखें, आप इस तरीके से करोगे ना तो होगा कि नीचे का तो बराबर आएगा, ऊपर झोल आ जाएगा, फिर ऊपर का बराबर आएगा, नीचे झोल आ जाएगा। तो कभी कभी ऐसा होता है। तो इसके अंदर तो बिल्कुल भी झोल नहीं है। फ्रंट में देखें आप एक परसेंट झोल नहीं है। मैं आपको बैक साइड से भी दिखा देता हूँ, ये देखें बैक में बिल्कुल झोल नहीं है, बिल्कुल बराबर है, ठीक है। ऐसा कभी कभी होता है, हर कपड़े में नहीं होता। फिर भी एक बार आप सिलाई लगाने से पहले देख लोगे तो होगा क्या, सूट की फिटिंग एकदम अच्छी बन जाएगी, ठीक है। तो फिटिंग आपको समझ में आ गया मैंने किस तरीके से की है। अब एक काम रह गया इसके अंदर घेरा फोल्ड करने का और एक काम रह गया इसके अंदर बाजू लगाने का, ठीक है। अब बाजू सही तरीके से कैसे लगाते हैं, इस टॉपिक पर मैंने तीन चार दिन पहले video बनाया है, फिर भी एक बार मैं इसके अंदर आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। आपको क्या करना है, इस तरीके से निशान लगाना है, ठीक है। दोनों रॉन्ग साइड की बाजू है, यानी कि ये उल्टा साइड है, ये उल्टा साइड है, ये वाला ये वाला राइट साइड है, ठीक है। तो यहाँ से आपको बाजू को फोल्ड कर लेना है पहले तो, जो भी आपको फोल्ड करना चाहते हो इतना आप बाजू को फोल्ड कर लें। मैं इसको जनरली ऐसे फोल्ड कर लेता हूँ और इसको रखा मैंने इस तरफ, और ये वाली जो बाजू है इसको भी मैं हल्का सा ऐसे ही फोल्ड कर लेता हूँ, ठीक है। बाकी प्रॉपर तो मैं बाद में फोल्ड करूँगा, अभी सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं इस तरीके से बाजू को रख रहा हूँ। ये देखें, आपको क्या करना है, एक पॉइंट हमेशा याद रखना है, बाजू जब कभी लगानी है तो इस तरीके से आर्मोल को जरूर मिलावें। देखें ये वाले की मैंने कटिंग कर रखी है, सेम यहाँ से कटिंग हो रखी है, यानी कि ऊपर वाले छोटे नीचे वाले बड़े हैं, तो बड़ा बड़े से मिलना चाहिए, छोटा छोटे से मिलना चाहिए, ठीक है। सेम आपको इस तरफ करना है, ये देखें ये वाला छोटा ये छोटा, नीचे का बड़ा नीचे का बड़ा है, सेम आपको इस तरीके से यहाँ पे रखना है, ठीक है। तो बाजू कैसे लगाते हैं, मैंने कल परसों video बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और घेरा जैसा हम नॉर्मली सूट का फोल्ड करते हैं ऐसे इसका फोल्ड करना है। तो मैं क्या करता हूँ, बाजू लगा लेता हूँ, घेरे को फोल्ड कर लेता हूँ, इसमें तुरपाई वगैरह करवा लेता हूँ और प्रेस व्रेस करके आपको kurti का फाइनल लुक दिखाता हूँ।
तो दोस्तों देखिए kurti बनकर कंप्लीट है, बाजू मैंने इसकी लगा ली है और इसका घेरा भी देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है। अब मैं आपको घेरा नाप के दिखा देता हूँ कितना परफेक्ट इसका घेरा मैंने फोल्ड किया। ये देखें बिल्कुल बराबर इसका घेरा है, कहीं से भी कोई भी छोटा बड़ा नहीं है। ये तो इसका देखिए फ्रंट से लुक है और ये इसका बैक से लुक है। देखें बैक साइड भी इसमें एक भी चुन्नट नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट मैंने बाजू इसकी लगाई है। ठीक है दोस्तों, तो आज का video दोस्तों सिर्फ इतना ही था। यही तीन चार टिप्स थी जो आपको मैंने बतानी थी कि परफेक्ट तरीके से फिटिंग का suit Kaise banate हैं। अगर आप इन बातों को ध्यान में रखेंगे तो आप भी अच्छी फिटिंग का सूट बनाना सीख जाएंगे। यदि आपको video हमारी पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको कुछ डाउट है, कुछ पूछना है सिलाई से संबंधित, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं हर कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.